हेलो एवरिवन तो आज एडम स्मीथ थेयरी आफ एफसलेट कॉश्ट एडवांटेस इसके बार में हम पढ़ेंगे तो एडम स्मीथ जो तेयरी है इसमें यह बताया गया है ओवर्यू मैं ऐसा बता देती हूं कोई भी कंट्री है जिस चीज में वह स्पेशलाइज है तो ट्र जिस चीज में स्पेशलाइज होगी तो उस चीजों में वह एक दूसरी को ट्रेड करेंगी और इससे रिलेक्शनशिप अच्छा होता है और फोरेन एक्सचेंज वेग्रे में भी होता है एकोनोमिक डेवलपमेंट होती है और नॉलेज मिलता है और वेल कंसुमर वेलफेर ह होता है और एकोनोमिक ग्रोथ करता है डेवलपमेंट होता है यह सब ऐसे वेरियस एड्वांटेज होते हैं इंटरनेशनल ट्रेड के तो ट्रेड करने से यह बेनिफित होते है तो यहां पर बोला गया कि अकॉर्डिंग तो इस थेरी बिट्विन थे नेशन तुक प्लेस इ डॉमेस्टिकली कंट्रिस तो एक्जामपल है ब्रेड एंड क्लोथ का ब्लेड एंड क्लोथ में क्या है कि इंडिया प्रेड्यूस कर रहा है हंड्रेड ब्रेड एंड क्लोथ कर रहा है फिप्टी और इंग्लेंड प्रेड्यूस कर रहा है हंड्रेड तो यहां पर देखा ज तो 50 के लेबर कम लग रहा है तो वह कम लेबर में तो वह क्लोड प्रेडूस करेगा और यहां पर और ब्रेड को इंपर्ड कर लेगा इंग्लेंड 50 लेबर में मतलब उसका लेबर कम लग रहा है और उसका कॉंटिटी मतलब कम में ज्यादा हो रहा है तो इसको इसमें खर्चा कम हो रहा है तो इसलिए यह करेगा तो 50 में यह इंग्लेंड 50 प्रड्यूस करेगा ब्रेड तो इसमें यह देखा जाता है कि इंग्ल के तो अच्छे से समझते हैं